राम जब बंगमन कर रहे हैं तो उस समय उनको बहुत सारे समझाने वाले उनके सहयोगी उनके मंत्री मंडल के सबस्य उनको कह रहे हैं कि आप क्यों बन जा रहे हैं प्रजा आपके साथ है पूरा मंत्री मंडल आपके साथ है आप कहें तो हम खल आपको राजा मना जए और आपके पिता भी मना नहीं करेंगे वो दिल से तो यहीं चाहते हैं कि आप भी राजा मने ल लेकिन आप चिंटा मत करिए, हम उनको मना लेंगे और इस बचन बंद होने के लिए प्राइश्चित भी करवा लेंगे, लेकिन आप एक बार हाथों करिए, कि बंद नहीं जाओंगा और गंदी समा लूँगा, तो राम जो उत्तर दे रहे हैं, कम ब्रामाइन में, बहुत ही स सुंदर ये स्टेटमेंट है, तमिल में है, तमिल में आपको सुनाओंगा, समझ में नहीं आएगा, तो सीधे हिंदी में बताता हूँ, वो अपने सब दर्मारियों को इकटा करते हैं, और कहते हैं कि आपने मेरे साथ बहुत सही हो किया, मैं आपका आभारी हूँ, इतले द तो हो है, लेकिन बड़ा कुछ और भी है, तो वो बड़ा क्या है, वो कह रहे हैं तमिल में, हिंदी में उसका सीधा सा मकलब है, वो कहते हैं कि देखो, दूसरों के अधिकारों के लिए लड़ना, और उन दूसरों के अधिकारों की रक्षा करना, ये दुनिया का सबसे ये दुनिया का सबसे बड़ा न्याय है और मैं चाहता हूँ कि अपने जीवन में कुछ न्याय कर सको इश्वर ने शायर मुझे ऐसा समय दिया है कि मैं अपने द्रश्टी से जिसको न्याय मानता हूँ उसको इस्थापित करके दिखाऊ आगे वो कहते हैं अपने अधिकारों के लिए लड़ना और उनकी रक्षा करने के लिए हमेशा प्रयत्नशी रहना ये दुनिया का सबसे खराब स्वार्त है अपने अधिकारों के लिए लड़ना और सदर्त उनकी रक्षा करने के लिए प्रयत्नशी रहना ये सबसे खराब स्वार्थ है तो मैं स्वार्थी होके जीवित नहीं रहना चाहता मैं चाहता हूँ कि मुझे लोग नियाय के बक्ष में खड़ा हुआ देखें नियाय के लिए संगर्ष करता हुआ देखें और नियाय के लिए लगता हुआ देखें तो उनके एक महावात्य उनको पूछ रहे हैं महावात्य वाने जिसको आजकल आप प्रधान मंत्री कह सकते हैं उनको पूछ रहे हैं कि आप वन गमन करेंगे तो ये कैसे होने वाला है कि आप म्याई के लिए लड़ेंगे और ये आप राजगती पर बैठेंगे तो ये क्यों नहीं होने वाला है कि आप नयाय करेंगे ऐसे कैसे होने वाला है कि आप बन में जाएंगे तब ही नयाय के लिए तब राम कह रहे हैं कि देखो हमारे जो बन है इनकी हालत बड़ी खराब है कहानी सुना रहे हैं वो कह रहे हैं कि इनकी हालत बहुत खराब है, क्या है, इन वनों में बड़े-बड़े रिशी मुनी तपस्या करने के लिए आते हैं, लेकिन राक्षस जादी के कुछ लोग उनको विगन डालते हैं, वो उनकी तपस्या पूरी नहीं होने देते, बहुत सारे रिशी मुनी यर्गी करना चाहते हैं, राक् तो निश्यत रूप से मेरा आमना सामना इन राक्षसों से होगा, और अगर मेरे हातों कुछ राक्षसों का अन्त होगा, तो रिशी मुनियों के अधिकारों की रक्षा होगी, जो अधिकार उनका यर्गी करने का और तपस्या करने का है, और तब मैं उन अधिकारों के कि आप अगर यहां गद्धी पर बैठते हैं साशन चलाते हैं तो भी तो यह संभव है तो रड़का कि अगर यह यहां गद्धी पर बैठकर साशन चलाने से संभव होता तो मेरे पिता-श्री ने इन सब राक्षसों का संधार कर दिया होता मेरे पिता श्री इतने वर्षों से राजा है और छोटे मोटे राजा नहीं चक्रवर्ती राजा है तो मेरे पिता श्री इतने वर्षों से है फिर भी राक्षास इन रिशी मुनियों को परिशान कर रहे और ये बात बहुत अच्छे से समझ में तब आती है जब विश्वामित्र जो उस जमाने के बहुत महान्त रिश्यों में एक हैं वो आते हैं दश्रत के पास राम को मांगने के लिए कि भाई अपना कुत्र देदो जरा मुझे अपना यह की संपन्न कराना है और राक्षस जो विट में डाल रहे हैं उनका अंत करवाना है राजमहल में ही रहते और राक्षसों को मालुम है कि इनकी शक्ति राजमहल तक ही सीमित है इसलिए जंगल में जो मन में आता है वैसा दुर्विवार रिश्यों के साथ करते हैं तो वो अपने मंत्री मंटल को संधियों संतुष्ट करते हैं कि देखो मैं जब बंद पहुंचूंगा तब ही यह संभब है यहां राजमहल में रहकर संभब नहीं है तो एक दिन महामाति फिर माले एक छण के बाद फिर महामाति कहते हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि आप अपनी सेना को आदेश करें आपकी सेना माले अयोधिया की सेना आप आदेश करें यह जंगल में जाएगी और सब राक्षसों का काम तमाम करदा लेगी तब राम चंदर जी का दूसरा स्टेटमेंट आप सुनिए और वो उनकी मर्यादा पुर्शोत्तम होने की छवी को और मुझा बनाता है वो क्या कह रहे हैं बहुत अच्छी बात को कह रहे हैं वो यह कह रहे हैं कि देखो या महल में रहते हुए मैं साशन करूँगा तो वो साशन सुख और सुविधाओं से पूरा भरा होगा सुख और सुविधाओं से पूरा भरा होगा और जब राजा सुख और सुविधाओं में डूबा हुआ हो तो प्रजा के कष्ट का अनुभब नहीं कर सकता जब राजा उन्हीं कष्टों में डूबता है जिनमें प्रजा डूबी हुई है तब उसको अंदाजा लगता है कि दुख कितना बड़ा है और समस्या कितनी गंबीर वो कह रहे हैं कि यहां मैं रहूंगा राजगत्वी पर बैटूंगा अच्छे फलंग पर सोऊंगा दास-दासियां मेरी सेवा में रहेंगे तो ये सारा सुक सुविदा मुझे दुख का अनुभव मुझे अगर परज़ा के दुखों का अनुभव करना है तो उनके बीच में जाके उनके ही तरीके से रहना होगा तब मुझे अंदाजा भगेगा कि मेरे राज़ी की परज़ा कितने दुखों का सामना कर रही है ये दूसरा स्टेमेंट है जो उनके मर्यादा पुर्शोत्तम होने की चबी को और पूचा कर देता है पहली बात कि दूसरों के अधिकारों के लिए लड़ना और उसके लिए संघर्ष करना यही नयाय है अपने अधिकारों की रक्षा करने के लिए प्रयत नशील होना दुनिया का सबसे खराब स्वार्थ है और उसके बार कि जब मैं बन में जाओंगा तो प्रजा के कष्ट मेरे कष्ट होगे मुझे उसका अनुभव गहराई से होगा तो समाधान करने के लिए भी मैं ज्यादा ताकत से प्रस्तुत हो पाऊगा इसके बार किसी महामारते की हिम्मत नहीं वो उनसे समबाद कर सके तो वो कहते हैं कि अच्छा ठीक है आपने तै कर लिया है आप जा रहे हैं